Bigg Boss fourteen में इस बार आने वाला वीकेंड का वॉर काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है। दर्शक आने वाले हफ्ते का बड़े ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वेल, इस हफ्ते घर के चार सदस्य नॉमिनेट हुए हैं, जिनमें Jasmin Bhasin, Aly Goni, Rubina Dilaik और अभिनव शुक्ला नॉमिनेट कंटेस्टेंट की लिस्ट में शामिल हैं। चारों ही काफ़ी मजबूत है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि कौन शो से बाहर होता है। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि नॉमिनेशन लिस्ट सामने आने के बाद Rubina Dilaik ने Jasmin Bhasin और Aly Goni की खूब टांग खिंचाई की है। रुबीना ने कहा कि दोनों अगर शो पर शादी कर ले तो शायद दोनों सेफ हो सकते हैं। आगे उन्होंने कहा कि ऐसा करने से दोनों लंबा जाएंगे। Jasmin Bhasin ने Rubina Dilaik और बाकी सदस्यों के साथ अपने दिल की बात शेयर की है। Jasmin Bhasin ने कहा है कि मुझे कुछ कुछ होता है जब वो कुछ कहता है और उसकी आंखें को देखकर। Jasmin Bhasin की बातों को सुनकर Rubina Dilaik ने कहा था कि आज सुबह बोल रही थी अब तो छह महीने भी एक्सटेंड हो जाए तो चलेगा। मैंने कहा क्यों भाई, घर बसाना है, अब इसका शादी करने का प्लान लगता है। पहले इसने अपने प्यार का इजहार किया कि मैं प्यार करती हूँ और अब दो तीन दिन से बेबी बेबी बोल रही है। तेरा अली बाबा का अली बीबी कर दिया है इसने। Rubina Dilaik यही नहीं रुकी, आगे उन्होंने कहा कि और कुछ ना हो तुम लोगों को ज़रूर एक्साइटेड करेंगे जब तक तुम लोग शादी के लिए हाँ ना करो। ये देखने वाली बात होगी कि Rubina Dilaik की बात सच होगी या फिर नहीं। वैसे शो इस साल टी आर पी की रेस में काफ़ी पीछे रहा है। टी आर पी बढ़ाने के लिए नए कंटेस्टेंट्स की भी एंट्री करवाई गई थी। अब ऐसे में हो सकता है कि टी आर पी बढ़ने के लिए मेकर्स Jasmin Bhasin और Aly Goni की शादी भी कराने का पैतरा आजमा सकते हैं। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? आपको Aly Goni और Jasmin Bhasin का ये कपल कैसा लगता है? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।